तिलक लगाना इतना इम्पोर्टेंट क्यों होता है आप सभी को नहीं पता, तो इस वीडियो में मैं बताऊंगी। हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं। सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं एंड अपना अपना खूब सारा ध्यान रख रहे हैं, बहुत सारी पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट कर रहे हैं। आज की ये वीडियो हर इंसान के लिए बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं देने वाली हूँ आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट जानकारी जो सभी को पता होना चाहिए। आज के नए जनरेशन में लोग अपनी संस्कृति को भूलते जा रहे हैं, लेकिन जानना ज़रूरी है कि जिन चीज़ों को हम भूल रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, वो हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकती है अगर हम उन्हें अपनाते हैं। जी हाँ, मैं तिलक के बारे में बात कर रही हूँ। पहले ज़माने में क्या था, चाहे आप गुरुकुल में भी हैं तो वहाँ पर सबसे पहले तिलक लगाना होता था, उसके बाद ही प्रेयर होती थी, पढ़ाई शुरू होती थी। बट आज के डेट में किसी भी स्कूल में जाइए, जितना ही अच्छे मॉडर्न स्कूल में आप जाएंगे उतनी ही ज़्यादा इन सब चीज़ों को मिटता हुआ पाएंगे। आपको नहीं दिखेगा कि उस स्कूल में कोई भी बच्चा तिलक लगा के जा रहा है। अगर कोई बच्चा इच्छुक है कि मैं हाँ मैं अपनी संस्कृति को आगे लेके जाना चाहता हूँ, या फिर मान लेते हैं संस्कृति को आगे लेके नहीं जाना है, हम धर्म को लेके या फिर मतलब इन सब चीज़ों पे बात ही नहीं करते, ठीक है। कम से कम ये तो पता हो कि तिलक लगाना कितना फ़ायदेमंद हो सकता है एक इंसान के लिए, तिलक से कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं, किस तरह से आपकी रक्षा होती है। एक सिंपल सा तिलक लगाने से अगर आपकी सुरक्षा हो रही है, आपको पॉजिटिविटी मिल रही है, तो डेफिनेटली आप सभी को तिलक लगाना चाहिए। और हाँ, बेनिफिट्स आपको तभी मिलेगा जब आप तिलक का मंत्र जानते हो, ठीक है। बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जब कोई भी प्राणी जब तिलक लगा रहा है तो उसका पर्टिकुलर एक मंत्र है, उसे ज़रूर बोलिए, ताकि आपका जो तिलक है ना वो अभिमंत्रित हो जाए और आपकी रक्षा कर पाए। तिलक लगाने का मंत्र है ओम केशवाय नमः। आप किसी भी चीज़ से तिलक लगा सकते हैं। माना कि आज के डेट में जो स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, उसमें तिलक लगाना अलाउड नहीं है, लेकिन आप पानी से तिलक लगा सकते हैं। उसके लिए आपको कोई नहीं बोलता है कि आपने तिलक लगाया है, क्योंकि वो तिलक किसी को दिखता ही नहीं है। किंतु आप पानी से भी जब तिलक लगाते हैं एंड इस मंत्र को बोलते हुए लगाते हैं, तो समझ लीजिए कि आपने अपने माथे पर अभिमंत्रित तिलक लगा लिया है और ये तिलक आपकी रक्षा करेगी, ठीक है। अब दूसरा तिलक, जो लोग आ, माथे पर तिलक नहीं लगाना चाहते पानी का तिलक तो आप माथे पर लगा सकते हैं, लेकिन जो लोग कुमकुम या चंदन का तिलक माथे पर नहीं लगा सकते किसी भी वजह से, तो आप अपने हृदय के पास, मतलब जहाँ आपका दिल है वहाँ पे भी तिलक लगाने का प्रथा है, तो आप वहाँ तिलक लगा सकते हैं। और वहाँ का मंत्र अलग है, ओम माधवाय नमः, ओम माधवाय नमः। तो अगर आप माथे पर तिलक लगा रहे हैं तो ओम केशवाय नमः। अगर आप अपने हृदय के पास तिलक लगा रहे हैं यानी गले के नीचे, तो आप बोलेंगे ओम माधवाय नमः। करके देखिए, कुछ ना करने से कुछ करना ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि अगर आप कुछ नहीं कर रहे हैं तो आपको कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। लेकिन कुछ ना करने की बजाय कुछ ना कुछ कर रहे हैं तो उसका बेनिफिट्स आपको कभी ना कभी मिलना ही है, ये तय है। तो करके देखिए और जो भी आपको फ़ायदे मिलते हैं उसे आप कमेंट बॉक्स में शेयर किया कीजिए, ताकि जितने भी लोग इस वीडियो को वॉच करें वो आपकी कमेंट से इंस्पायर हों और चीज़ों को फॉलो करना शुरू करें, क्योंकि तिलक लगाना बहुत ज़रूरी है हर इंसान के लिए। तो तिलक लगाइए, अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाइए। तिलक लगाने से सूर्य देव प्रसन्न होते हैं, तिलक लगाने से हमारे माथे की, हमारी पूरी बॉडी की सुरक्षा होती है। तो तिलक लगाना बहुत शुभ होता है। अगर तिलक लगाना शुभ नहीं होता तो क्यों इंडियन मदर्स बाहर जाते हुए अपने बच्चे के माथे पर तिलक ज़रूर लगाती हैं? इसलिए कि तिलक लगाना अति शुभ माना गया है। तो आज से, अभी से आप सभी तिलक लगाना शुरू कीजिए और जो भी आपको फ़ायदे नज़र आते हैं ना, उसे शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक आप सभी इस चैनल पर जो बाकी वीडियो हैं उन्हें चेकआउट कीजिए, जैसे angel number meaning, butterfly meaning, feather meaning and law of attraction technique, बहुत सारे पावरफुल मंत्रों की चैंटिंग, मेडिटेशन, रिचुअल्स एंड बहुत सारे स्विच वर्ड जिससे आप अपनी लाइफ की किसी भी प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं और अपनी किसी भी विश के लिए उस टेक्निक को फॉलो कर सकते हैं। तो जाके देखिए और जो भी वीडियो आपको लगे कि आप इससे कनेक्ट हो पा रहे हैं तो उसे फॉलो करना शुरू कर दीजिए। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Sky Wing triple two, personally connect होने के लिए फॉलो कीजिए और मुझसे कुछ भी बातें कर सकते हैं। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.